हेलो फ्रेंड्स, मैं आज आपको पॉकेट लगाना सिखा रही हूँ, जिसमें पॉकेट मे गुम सिलाई लगाना सिखाऊंगी। सिलाई बाहर दिखाई नहीं देगी बिल्कुल भी। इसकी लंबाई मैंने चौदह इंच और चौड़ाई साढ़े छः इंच रखी है मैंने। पूरी फुल पॉकेट है, आराम से बड़ी है काफ़ी। और ये मैंने आगे का पार्ट ले लिया है, एक साइड का, यानी सीधे हाथ की तरफ लगा रही हूँ पॉकेट में एक ही, जिसमें मैंने दो इंच ऊपर छोड़ा है और साढ़े पाँच मैंने हाथ डालने के लिए छोड़ा है। यहाँ मुझे सिलाई लगानी नहीं है। तो किस तरह से मैं सिलाई लगाती हूँ, मैंने पॉकेट के पूरे कपड़े को फोल्ड कर खो, फोल्ड था मेरा, खोल के रखा है मैंने। ये डबल कपड़ा होता है पॉकेट का, इसलिए हमें सिंगल ही पॉकेट में पहले सिलाई लगानी है। तो मैंने सिंगल कर लिया है कपड़ा। अब जहाँ मुझे हाथ डालना है पहले वहाँ पर मैं सिलाई लगाऊंगी। ये सिलाई अंदर जाएगी, गुम सिलाई लगेगी बिल्कुल। पॉकेट में ना तो ऊपर सिलाई दिखाई देगी ना ही बाहर सिलाई दिखाई देगी। आज इस तरह से सिलाई लगाना सिखाऊंगी मैं आपको। बहुत ही आसान है, बहुत ही अच्छी तरह से सिखाया है मैंने। देखो इस तरह से मैंने सिलाई लगा ली है और मैं अब कट्स लगा लूँगी। यहाँ चौक के निशान लगाई थी, वहाँ दोनों साइड कट्स लगा लिए मैंने। देखो इस तरह से ये खोल के ऊपर मैं इसको निकाल लूँगी। ध्यान रखना एक ही परत में पॉकेट वाले में सिलाई लगानी है, हमें दोनों परत में सिलाई नहीं लगानी है। इस तरह से मैं खोल कर इसको एक सा कर लूँगी कपड़े को। और मैं इस पर सिलाई लगाऊंगी, देखना किस तरह से लगाती हूँ। जिस तरह से मेरा कपड़ा सेट हो जाए इस तरह से ऊपर से एक सिलाई लगा लूँगी। सीधी नहीं लगानी है, ध्यान रखना, क्योंकि धागा दिखाई देगा वो। मुझे धागे या सिलाई दिखाई नहीं दे, दे, देनी है, इसलिए मैं इस तरह से सिलाई लगाऊंगी। आप भी इस तरह से सिलाई लगाएं, बहुत ही फिनिशिंग और बहुत ही सुंदर लगती है दिखने में। पैंट में पॉकेट लगाना बहुत ही आसान है। आप किसी में भी इस तरह से पॉकेट लगा सकती हो। आप अपने सूट में, पैंट में, प्लाजो में, पजामे में, स्कर्ट में, किसी में भी इस तरह से आप पॉकेट लगा सकती हो। सभी में इसी तरह से आसानी से पॉकेट लग जाती है। देखो इस तरह से मैंने सिलाई लगा ली है। अब मैं इस कपड़े को देखना किस तरह से फोल्ड करती हूँ अंदर साइड में। इस तरह से फोल्ड करना है, मुझे ऊपर नहीं करना है, अंदर करना है, जिससे कि जो मैं सिलाई लगाऊंगी नीचे वो मेरी अंदर सिलाई जाए, बाहर सिलाई ना दिखाई दे। और हमेशा डबल सिलाई करके चलें इस पर, जिससे कि हम महंगे फ़ोन्स रखते हैं, पैसे रखते हैं, जिससे कि हमारे जल्दी सिलाई के टाँके ना खुलें, इसलिए हम डबल ही स्टिच करेंगे पॉकेट के पर। आप अगर मेरी इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन दबाएं। मैं अपने चैनल पर बहुत ही आसान तरीका और बहुत ही धीरे धीरे आराम से सिखाती हूँ, हर डिज़ाइन से सिखाती हूँ मैं। cutting, stitching, सिलाई करना, blouse designs, bottom designs, blouse designs, हर तरह की डिज़ाइन सिखाती हूँ जो आजकल चल रही है ट्रेंड में।
देखो इस तरह से अंदर चलेगी सारी सिलाई मेरी। अब मैं इस पॉकेट पे जो एक सिलाई और लगा लूँगी पार्ट, और जो मेरे पॉकेट का पार्ट है और जो मेन पार्ट है पैंट का, उस पर सिलाई लगा लूँगी, अटैच कर लूँगी दोनों ही कपड़ों को, जिससे कि अब मैं पीछे वाले पार्ट को इसमें जॉइंट करूँ तो मेरी पॉकेट इधर उधर ना हो, टेढ़ी मेढ़ी ना हो, इसलिए मैं इसको अच्छी तरह से जॉइंट कर लूँगी। आप भी इस तरह से जॉइंट करें। ये देखो मेरे हाथ डालने के लिए जगह है। देखो कितनी फिनिशिंग के साथ पॉकेट आई है, आप देख सकते हो। कोई भी आप सिलाई नहीं दिखाई दे रही ऊपर आप, आपको। यही तरीका सिखाया है इस पॉकेट के अंदर मैंने आज। शायद ये कम ही सिखाते हैं, लेकिन मैंने आज आपको साथ शेयर किया है इस चीज़ को मैंने। देखो पीछे वाला पार्ट ले लिया है मैंने। अब इसमें पूरे पार्ट में मैं सिलाई कर लूँगी, सीधी सिलाई लगाते हैं इसमें। और देखो पॉकेट का हिस्सा आ गया है, इसमें मैं इस तरह से रख कर सिलाई चला लूँगी मैं। और जहाँ पर कट्स का निशान लगाया था वहाँ डबल करूँगी मैं, जिससे कि हाथ डालते हैं बार बार तो जॉइंट जो है या हमारे टाँके सिलाई कर ना खुलें। इसलिए आप भी अच्छा काम करें, एकदम पक्का काम करें, सभी को पसंद आता है इस तरह का काम करने पर। अगर आप एक बार अच्छा काम करोगी तो आपके पास ज़्यादा काम आएगा। या अपना खुद का भी करती हो आप तो लॉन्ग टाइम हो जाता है इस तरह से आपके काम साम कपड़े का पैंट या प्लाजो जो भी सिलें आप। देखो कितनी फिनिशिंग के साथ पॉकेट आई है मेरी। आप इस तरह की पॉकेट किसी में भी लगा सकते हो आप। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और मैं इसके ऊपर एक और सिलाई लगा दूँगी जिससे कि मेरा जो पैंट का कपड़ा है दोनों साइड से एकदम सेट हो जाए अच्छी तरह से। जब भी हम पॉकेट में हाथ डालें तो हमारे कपड़ा बीच में ऊपर नीचे ना उठे। इस तरह से मैं एक सिलाई लगा दूँगी इसके ऊपर से। देखो एकदम परफेक्ट आई है, एकदम सेट हो गया अच्छी तरह से कपड़ा ये। अब मैं कोई भी सामान रखूँगी इसमें तो मेरा कपड़ा ऊपर नीचे नहीं होगा, एकदम परफेक्ट सिलाई लगी है इसमें। मुझे तो बहुत अच्छा लगा ये तरीका, आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करें। आपने मेरी वीडियो को फुल देखा, इसके लिए थैंक यू. आप कहीं से भी किसी एंगल से इस पॉकेट को देख सकते हो, एकदम परफेक्ट और सिलाई अंदर है सारी, कहीं कोई बाहर सिलाई नहीं दिख रही किसी भी एंगल से, ऊपर से अंदर से। कितनी फिनिशिंग आई है इस तरह से पॉकेट लगाने में। मैंने बहुत तरीके से पॉकेट लगाना सिखाया अपने चैनल पर, आप देख सकती हो मेरे चैनल पर।